नियम दो सौ पंचानवे के तहत विशेष उल्लेख पे आपने मुझे बोलने का मौका दिया। निवेदन है कि मैं जिस विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करता हूं वह क्षेत्र मूलभूत सुविधाएं तथा इंफ्रास्ट्रक्चर, रोजगार, बिजली, पानी, शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य धारा से पिछड़ा हुआ है। वर्तमान समय में किसी भी क्षेत्र के विकास रूपी रथ को आंकने हेतु उसके इंफ्रास्ट्रक्चर का मजबूत होना जरूरी है। पाकिस्तान की सीमा पर 55 डिग्री तापमान में भी अपने हौसलों की बदौलत राष्ट्र प्रथम सुवाक्य को अमली जामा पहनाते मेरे क्षेत्र के बासिंदे आज़ादी के 77 साल बाद भी सड़क, पानी, बिजली, शिक्षा, रोजगार, संचार, परिवहन इत्यादि क्षेत्रों में सरकारी सुविधाओं से खुद को पिछड़ा महसूस कर रहे हैं। महोदय, वर्तमान में उस क्षेत्र में सोलर प्लांट लगाने हेतु कई नामी कंपनियां काम कर रही है, लेकिन उसका फायदा स्थानीय लोगों को ना तो रोजगार के रूप में मिल पा रहा है, ना ही उत्पादित बिजली का उपभोग करने के रूप में। आखिर क्या कसूर है उन बासिंदों का जो प्रकृति के प्रतिकूल थपेड़ों के साथ सरकारी उदासीनता के थपेड़े भी झेल रही है। कंपनियां लाभ कमा रही है, उसका सीएसआर फंड भी उन स्थानीय लोगों को नहीं मिल रहा, जिनके चारागाह, खेत, स्वच्छ वायु भी इन कंपनियों ने छीन ली। वह सूर्य देवता के साथ लू व गर्मी में सहयोगी बन पड़ी। महोदय, ढाणियों में पानी को तरसती आंखों का पानी सूख रहा है। शिक्षा हेतु स्कूल नहीं है, कहीं है भी तो एक एक अध्यापक के भरोसे। शिक्षा और चिकित्सा की तो बात ही करना अपराध है। बिजली का आना तो त्योहार बन गया है। रोजगार के लिए दक्षिणी भारत को पलायन हो रहा है। सड़क व परिवहन के साधन का दीदार तो कभी-कभी हो पाता है। महोदय, आपके माध्यम से मेरा सरकार से विनम्र निवेदन है कि क्षेत्र के इंफ्रास्ट्रक्चर की मजबूती हेतु विशेष कदम उठाएं। साथ ही बाहरी कंपनियों द्वारा संचालित प्लांटों में स्थानीय व्यक्तियों को आवश्यकता के रूप में रोजगार देने हेतु विशेष प्रबंध करें। आशा है सरकार मेरी इस बात को गंभीरता से लेकर शिव क्षेत्र के लोगों की उम्मीद, शिव क्षेत्र के लोगों के लिए उम्मीद की किरण जगाएगी।